हेलो बच्चो कैसे आप सब केम चो मज़ा मचो मैं भी मज़ा मचो बिल्कुल मज़ा माचो मज़ो नहीं रहना चाहिए ठीक है नब बात करते हैं आज की बात और बहुती बढ़ी आज की बात तोपिक अगला management as a profession अरे सर, हाँ बिद्गूल मुझे आदे, tension ना लो हर बार कीता है, पिशिक दास में question दिया था मैंने हाँ सर दिया था, सर दिया था, question दिया था, वो दोनों सही हैं, गलते हैं, step पर question था चलो पहले उसे discuss कर लेते हैं अचा बता पिशिक दास में क्या पढ़ा था, पिशिक दास में पढ़ा था, management as a science दिल से भी लिखा रखा, विचारे ने, I love science ठीक है, तो उसमें चार principle, principle क्रेक्टरिस्टिक क्या दो चलिए, चार क्रेक्टरिस्टिक निकल क्या है, कौन से, P, U, R, E, P से बोलना principle of systematic knowledge, यू से universal applicability, variety है न, R से replication is possible और E से experimentation आशर याद आगे, याद आगे, तो यह science का code था, BSP, art का code था, अब profession की बात करते हैं, आच अब बात करते हैं, कि जो question दिया था सर, उसका क्या खेल है, उसका बहुत जबर्दस खेल है, आईए, चलते हैं दूर, यहाँ खटे नहीं है, तो बहुत सार बच्चे में, कमेंड वीडिया है, ठीक है, और यह बहुत अच्छा लगता है, जो आप कमेंटर था, जो मोटिवेशन में मिलता है, हाब बच्चे पढ़ रहे हैं, और जबाब भी दे रहे हैं, ठीक है, पर्दा उठाए राच से, चलिए राच से पर्दा उठाते हैं, पर्दी मेरे रहने दो, पर्दा ना उठाओ, पर्दा जो एक जार तो मेरे, खुन जाएगा, अर्मार से रहे हैं, यह लेगे, आंसर क्या लिखा हैं, दिखा था, बोट और राइट, दोनों ही भईया, दोन अच्छा मेरे रहे हैं, आज़गो क्यों, मैं जी अगर है, मैं जी गर है, निसी जुटा ने था, इस्पेशिलेसिं गवर को होती है, साइस एक्स्पेडिमेंट हो रहे हैं, ठीगा ना मन्ना पहिंन देखें, इस्पेडिमेंट करके लिए हैं, चुज़े को अपने बोडे तो बिद ली आगा कि अपने बोड़ी लेका तक बेर रहा था है नहीं बाई सच देज़ा भी क्या रहो कि 8 यह भी से है अपर 2 years by completing her studies she joined the hospital as an eye surgeon now she performed successfully since last few years right यानि कि बोड़े प्राइट इसमें भी हो जा P से practice और से skills जिनकि skills सही तो 2 साल की skills प्राइट प्राइट तो 2 साल में क्या क्या होगा practice ने के वह रही और वह रही है नहीं रहा है नो practice को है नहीं नो तो दोनों ही जाए बहुत है ने लिगार रोश्चलता तो यह तारे लगाएंगे इस के अपर ताक यह रिविजन की time जाद रहे अब चलते हैं वापिस अपने बुक की तरफ पेज नंबर 11 पर आते हैं जी देखिए अब बताये आज का शुरू करना है आज शुरू करते हैं management as a profession अब पहली बात फिर से वही कहानी है एक राजा और एक राणी है कि profession को जब देखा गया कि मैं जब यह बोला गया management management is equal to profession लोगों ने का हाँ भी हाँ कई लोगों ने का लावई ना लगौता प्रफेशनल लोग होते हैं, जो कोई स्पेसिफिक डिगरी लेते हैं, अपनी सर्विस देने के लिए, ठीक है न, 11th क्लास की भी बिजने स्टडी इंपोर्टेंट है, इसलिए वहाँ से सीखी होगी, तो बात सुन्ज में आ रहे होगी, प्रफेशनल जैसे, जैसे, जैसे हम छीए सुधिन्स को भी क्लासि से जेते हैं, तो या बनके क्या बनेगे, प्रफेशनल गट होगे, एक डिग्री ली, और फिर आप वह कामज कर सकते हैं, लॉयर, यौली लुट के बड़े पिचर हैं यह फिट रहे ली वन और टू प्रोफेशन है डॉक्टर साब ट्र साब परीट में दर तुआ तो डॉक्टर भी किया है यह सब क्या है प्रोफेशन अपतबी स्केश्ड उफ चारफ ऑफिर आप उसमरे एक्स पर हो दुनिया आपको उसी profession के तुरू जानती है अब सबसे नलाय को मज़े ले रहे हो मैं पढ़ा रहा हूं पढ़ाना भी तो profession ही है ठीक है तो आप मुझे जानते हैं पढ़ाने की वज़े से क्यों कि पढ़ाना भी क्या हो गया profession हो गया नहीं हो गया अब जैसे मैं भी इन लोग बताओ बताओ क्या हो सभी profession ने बोला जब भी हम किसी भी profession की बात करते हैं तो हर एक profession को अपनाने के लिए चलाने के लिए और काम करने के लिए हमें basic किताबे जरूर चाहिए होती है किताबे चाहिए होती है जी हाँ, क्यासे बभी, CS हाब बोले पराकसर, CS हाब है हमारे, ठीक है, तो पराकसर बोले सर, मैं सबना कैसे बना बताओ, पढ़के तो क्पढ़ने के लिए क्लिए चाहिए मुझे किताब है ये तो है राइट के पढ़ाई करी राइट किया आपको पढ़ाते हैं अकाउंटिंग सबू अकाउंटिंग की इंडिया में इतनी भी हायस चीजें वो सब पढ़ चोगें अकाउंटिंग स्टेंडर्ड सी फाइनल तक किसा री अकाउंट सब पढ़ ली अक्षे गुमार से बूशे जा लिए लगी उसने क्या बोला मैंने लगी करिए लगी कैसे करियोगी पढ़ा होंगे तभी एक्जाम दिया होगा डॉक्टर साब तरे डॉक्टर साब दिखे रहा बही है उसने आपने देखा इन देखा जो मुन्ना भाई किया करता है एक्जाम दिलवाता है अंद रुस्तम से तो इसका मतलब कि हर प्रोफेशन को क्या चाहिए बुक चाहिए अब जैसे जो लॉयर्स होते है या आप चीए करेंगे तो मैं अपनी बुक भी देता हूं उन चीए फ़ंडेशन में बीकोम में चीए फ़ंडेशन में कुछ बच्छे लीप घरते हैं तो वह और यजाते मेरे पास कुछ कॉलेजिस जो यह बहुत पर लिए अब लुट करता हूं यह करता है तो प्रफेशन में यह law मैं बढ़ाता हूँ अभी मेरी है ठीक है बच्पन की नहीं है अभी की है अब देगे तो इसमें बहुत का रजी बिजनिस law राइट इसे सारी बाते हैं देख रहे ना इसे तरह की हुग है हम से ब्लैक इंवाइट ही है और है भी मज़ता त आपको बुक्त अस्वाल करना पड़ेगा एकनी बात रहे कुछ अस्तन की बाते लिए लिए लिग रखे है जीवन में सबसे बड़ी खुशी उस ताम को करने में है जिसे लोग कहते है तुम नहीं कर सकते अगर तुम्हें किसी ने क्या दिया ना कि भाई तुम्हारी बसकी अनुए दूए 100 में से 100 तो यही करना है मैं इसी पीछ के पीछे लगा रहूंगा तुम्हें मैंने आ के इस बात को रिमांट कराया कुछ जुनों के घचुके हैं कि सब्सक्रा नहीं आने वाले तो दुनिया में सिर्थ दो ही लोग ऐसे हैं जो कहेंगे कि सब सब लोग कह च किया वह जरूर्ल यकीन करते हैं को दुनिया में तो यकीन करें नगरें आपके परत subjects आप थी Zarinfected आपके पेन अध्या कुछ हें, आप पर यदterior करती कुछ है है अप ला सकते हो, कोई भी यह लग घंगा थी सब्कारों के को हैं आप ला सकती है और दूसरा हूं मैं मुझे पूरा एकिन है आप लेके आएंगे अम्मी का समय पहले दिया चुआँगा आप लेके आएंगे तो ये दो लोग हैं जो इस बात को एगरी करेंगे कि आप सौमे से सौल आएंगे जो मना कर रहा है तो वो ही काम करना है मना कैसे किया मैं करके रहूंगा तो रहूंगा बस ठीक है तो मह बाप की नजरों में उच्छे बनिये उनका मान सम्मान सर आखों पर रखिए उन्हें सर आखों पर रखिए ठीक है क्योंकि उन्होंने ही हमेशा तुम्हें अपनी सर आखों पर रखा है अपनी जरुत से आगे तुम्हें जरुते पूरी गी है ठीक है दुनिया में अपने गाम के साथ से उनका नाम भी रोशन किर जी ठीक है लोग कहें हाँ वही उनके बच्चे ने ये महान काम किया है तो करना है और इसे करके ही दम लेना है सच्च अंशमाप करते हैं तो यह बताईए यह लॉक की किताब है कि निया तो इसका मतलब लल भी करेगा वोई बंदा सीय करेगा वज बंदा तो उसे मेरी वाली मर्केंटार लॉक की बुक तो पंड़नी पड़ेगी ही पड़ेगी हाउ लॉत तुवाव लॉग वाव आता है चीज आसानी से याद भी हो जाती है यही शायर मुझे मोटिवेट करता है हर दूसरे दिन वीडियो को बनाने में अब देखिए तो किताबे चाहिए ने चाहिए तो अभी बदे बताए किताबे चाहिए चाहिए दिखा भी दिया आपको क्या management के लिए किताबे अब बदाओ आइट में किताबे चाहिए थी साइंस में भी किताबे चाहिए थी और management में भी किताबे चाहिए थी that means what? that means what? this principle या this features of profession is applicable in या present in management तो क्या लिखेंगे? this feature is present in management ये management में present है ठीक है पढ़ लगे एक बार ठीक है पढ़के में एक बार रीट करना जारा क्या लखा है लिखें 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 वाली बाते ब्लुपेंसे इस नोलच के अंग्टेक अधिरा को डिखेंट ने काई शेर को मदा रोगेन से ने कॉनकि रेखेंगे लिखुए को अधिक है ये उसक्राइव थे डिखेंड इस तर्फेर पर प्रपल्स सच आइए मा में कया पढ़ा है जाता मेंट मेंट में तो पढ़ा है रह तो हम क्या बोलेंगे, this feature is present in management, तीनों में एक बात common है, body of knowledge is common in management as a art, management as a science and management as a profession, तीक है, अब अगली बात आती है, जितने भी profession से बात करी, डॉक्टर साम से बात करी, lawyer से बात करी, CA से बात करी, तो सब ने बोला, कि entry restricted है, यानि कि आप अंदर घुशने के लिए भी, आपको थोड़ी मेनद तो करनी पड़ेगी, doctor बनना है, तो entering exam देना पड़ेगा, right, NET का exam होता है न, वो देना पड़ेगा, CA बनना है, तो CA foundation का exam देना पड़ेगा, right, ठीक है, तो exam तो देना पड़ेगा, NLB करनी है, law करनी है, तो CLAT का exam देना पड़ता है, तो यानि किसी भी profession मे गुषने के लिए ठीक है ना आप यूनी में दर्वाज़े खुला चले गए किसी प्रोबेशन में गुषने के लिए आपको गेट पर रुखना पड़ेगा और आपको अपनी एक्जाम पास की माक्षी दिखानी पड़ेगी तो बोते रेस्ट्रिक्टिड एंट्री रहे देखें एक्जाम्पल भी लिखा है तो विकम चार्ट अकाउंटे इंडिया यह तू क्लियर स्पेसिफाइट एक्जामिनेशन कंडुक्टिड वाइ इंस्ट्टूट ऑफ चार्टेट अकाउंटें इंडिया अब बताओ क्या यह फीचर है प्रेजेंट है या नहीं है क्या MBA करनी जरूरी होती है मेनेजमेंट के लिए आप बोलो के हाँ सर मैंने जुम आयम वाल एंब्या करा रहे हैं बहुत लोग MBA करते हैं पर भाहियों और मैंनों यह बिल्कुल गलत जवाब है बिल्कु सरासर गलत जवाब बताओ क्यों अब मम्मी घर को समाल रही है तो पहले मम्मी से बुचे कि मम्मी आप घर को समाल तो ले जो सुबह उट ले काम को ले डिकरी दिखाना चारे अपनी MBA की तो चप्पल उड़ती वे आएगी 200 किलोमेटर की प्रति घंटे ग्रफतार से मम्मी स बुच्छ लोगा भाई तो इतना मैनेज करना था है डिकरी दिखाना एक छोटे सी दुकान दार मुमूज है ना बहुत बुच्चे खाते हैं चटनी तो ऐसे पीते हैं जैसे पता नहीं मुमूज की चटनी में क्या मिर्च में क्या स्वादा रहा है ठीगे ना तो मुमूज अब भी मैनेजमेंट कर रहा है कि यहां भी इस समय आऊंगा इस समय मेरे कस्टमर आते हैं और इस तरीके से बनाऊंगा और वो खाएंगे तो उससे बुच्छ लोगा कि नहीं में MB की डिगर की है और सबसे बेस्ट एक्जांपल मैं आपको देता हूँ डिरू भाई अंबा इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी बना दी रेलाइंस को बनाने के लिए तनी बड़ी कंपनी ठीक है आज सबके बास लाइंस जी ओगा से मैं बहुत सारी रिड़्ट आते हैं अब तो क्या अनों आणे ये टेलेंट होना चाहिए, काभीलिय दोने चाहिए, तो उन्होंने क्या किया? दुनिया को तो दुनिया में वगॉर्ट कर रहें कंपनी तो दुनिया के वन आप टॉप जाने रिलाइंज बिना किसी डिग्री के इसका मतलब management करने के लिए मुझे को एक्जाम देना पड़ेगा MBA का फिर पास आउट होंगा फिर डिग्री लेगे करूँगा नहीं बिलकुल भी नहीं यह दिरू बाइम्बानी इक्वल टू आप यह बोल से थे 10 पास या निका आज कल के जमाने में 10 पास को आप बिलकुल illiter person made the one of the topmost company of the world right तो क्या उन्होंने MBA की पेगने नहीं नहीं ना इसका मतलब restricted entry professions में तो होती है डक्टर को कहना भी एंट हमाने तो एक्जाम देना पड़ेगा लेकिन MBA यानि को MBA करने की जरूरत नहीं है manager बनने के लिए कोई MBA करने की जरूरत नहीं है आप खुद चीजों को बिना पड़े भी MBA बिना MBA करें बिना पड़े भी आ manage कर सकते हैं तो क्या इस feature present दूआ नहीं हुआ देको क्या लिका there is no restriction on any being designated as manager that anyone can call a manager irrespective of education and qualification तो क्या बोलेंगे this feature is not present in management event ठीक है आई यो बात बिल्बिल उतनों तक पहुच चुकी होगी save रखिएगा वहीं पर इसे at least March 2020 तक तो तीसरे क्रेक्टर की तरफ बढ़ते हैं अब देए तीसरे क्रेक्टर क्या है तीसरे क्रेक्टर क्या है तीसरे क्रेक्टर बहुत ही मज़ेदार है professional association sir यह क्या चक्कर है अब यह चक्कर यह है जब भी आप सीय करेंगे सीय बनेंगे तो ICAI आपको monitor करेगा कुछ कुछ की वही ऐसे काम करना है ऐसे चीजों होती है ऐसा करना है ऐसा करना है राइट मेंबर्शिप लेनी पड़ेगा आपको वहाँ पर रिजिस्टर होना पड़ेगा डॉक्टर बन जाते हैं डॉक्टर क्या होते हैं ओल इंडिया इसको उनकी बातों को मनना पड़ता है दूसरे अग्जेश्धल की रिजस्टर है कर लिज्द्र doctors have to registered in Medical Council of India Medical Council of India में doctors Ko registeredğu ौna Paडता है Ta-da there council met जना भीटे बाट ने बड़े बड़े इक डेशो में ऐसी छुटी छुटी बात होती रोती है senorita ठीक है ना तो यहां लिख यह यहां का एक्जामपल है यह दूसर एक्जामपल हो गया अब यह बताओ MBA यानि कि Manager बनने के लिए किसी बार काउंसे इस्टेड होना पड़ेगा किसी Medical Association इस्टेड होना पड़ेगा या किसी जबन उसमें देखो क्या करें के आँ कि में गवाई देने क篇वे खुलिये आपको किस जेना प्रियादारा ये दूशी है जेट सवार ही पर दिया है जाजी वकील सब जनाब ये सब को छूद है बहुत बढ़ी साजिश है मेरे खिलाब ये जो टेस्ट आपने देखा किसे रे छेर चार किया तेनाब फियट की फैक्टरी में मर्सिडीज नहीं बनती है जनाब इन्होंने कोशिश की वगर पकड़े गए लुकावट की ये खीद है मेरा यकिन करें मैं कभी ऐसा काम करी नहीं सकता हूं मैं सब जानता हूं वकील साब में आपको क्या लगता है यहां कोट में मैं गब दूसा बना बैठा रहता हूं है जी मातल जी आपको तो मालम ही होगा यहां के लोग मेरे को क्या बलाते हैं कोट के बाद टेटे बियार है आपको किसी में गोली मारी, इसका तुख है मुझे, पूरी सिंपेती है मेरी, लेकिन इतनी नहीं है, कि आपकी गहर काणोनी आपको मैं कोड के अंतर नजर अंदाज कर दूँ. कोट के अंदर जूटा जवाब पेश करने के चुर्म दे और जितनी चल्द हो सके लिए कि फिर से सुन लो कोट के अंदर जूटा जवाब पेश करने के चुर्म दे और मैं बार काउंसल चलते हैं बार काउंसल कैसी होती है इसे होते हैं बार काउंसल यह हैं चेयर मैंन ऑबार काउंसल और जूटा सुनाइगी इसका अक्षे गुमारगा कि तरह रूल तोड़ा है बार काउंसल में इन्हें सजा में इसका मिटी सर्वसंबती से एद्वोकेट जबीश्वर मिश्रा और जॉली को साथी वकील पर हमला क करने और जूटा गवाप पीश करने का खुसूरवार मांते हुए अपका लाइसेंस रद करने का पैसना सुनाइगी और यह करने लिए असोसेशन के रूल्स के मताबिक अपनी बेगुनाही थावित करने के लिए जॉली को चार दिप्र मौलब में देती है अगर हम सीधी लाइसेंस रद करने लगे तो माफ किशेगा इस कोट में डाइप राइचों निखाई देंगे वाकिल नहीं पुरी विच्छर दिखा दू तो समझे रहे हैं बार काउंसल यह होता है बार काउंसल का असर यहां पर रेस्टेड है हमारे एक्षिगुमार साथ अब उनको बार काउंसल ने बहा दिया कि लाइसेंस आपको कैंजल करते हैं तो यहां आपको हर प्रफेशनल को ऐसे ही लेकिं साथ जूडना पड़ता है जो उनके उपर कंट्रोल और रूल्स लगाता है अब मैनेजर बनने के लिए जूड़ना पड़े हैं कि ए आईम में एक एस्टेशन बनी है जिसके साथ आए associate हो सकते हैं लेकिन लेकिन वहां पर कंपल सरी नहीं है उनके साथ होना राइट नहीं क्या लिखा है इनको भी मैनेजर को भी institution का रिष्टर होना नहीं होना तो क्या लिखी नहीं लिखी नहीं लिखा है अब बात करते हैं अगली चेक करना जारा क्या लखा है ethical code of conduct राइट जितने भी जितने भी लोग होते हैं हमारे professions में उन सब के साथ कुछ code of conduct जोड़ होते हैं यानि ethics एथिक्स समझते क्या होता है एथिक्स का मतलब होता है अंतरात्मा की आवाजें आपके अंतरात्मा आपसे क्या कहती है ठीक है ना क्या करें अंतरात्मा वो तो जो अंतरात्मा उसे एथिक्स बोलते हैं उन अंतरात्मा की आवाजों को कुछ वार काउंसिल के लोग या association के लोग या हमारे profession के लोग लि जाए आएक कि डाक्टर्स को कसम खिला जाती है कि मम्मे कसम निंग उन्हें कसम जा जाती है जिसे बոटा हो तना कसम खिला जाती है कि उस लग team करेंगे मैं यह है कि नदेखक से निग drills करें निकर रहे हैं ऐसी एसीellt का तरहें कसम खिला जाती है अगर ऐसे करते हो पकड़ेगे तो डॉक्टर की डिग्री कैंचल ठीक ना डॉक्टर से कहा जाता है कि आपको कसम खानी आप हमेशा गरीबों की मदद करेंगे राइट गरीबों से जादे पैसे नहीं लेंगे है तो यह कुछ में तो यह एक पैसे दिनें मैं यह एक अथिकल चीजे शिक्या जाती है कि नहीं पर हैं कि मैं आपकी इंकम टेस्ति ल्टकber दूंगा तीक है ना राइट इतने रुख़एं पर दूँगा इतना चारिट पर दूँगा ये पर दूँगा वो पर दूँगा इस तरीके से नहीं बताया जाता अथिकल गूर्ड ऑफ कंड़क्ट अब ये बताओ क्या एंतरा आत्मा कि यह बात उसूल जैसे पी चलेते हैं मिताब चंगी उफ तुमारे उसूल तुमारे आधर्श बस वह तुमारे उसूल और तुमारे आधर्श ठीक है ना वो क्या मैनेस्मेर्ट पर ह होंगे या नहीं होंगे तो समस्क्राइब बिल्कुल भी नहीं होंगे यह बड़ी बात भी लिख्खी है ठीक है management में भाहिया कोई उसूर और कोई अधर्ष नहीं होते हैं राइट डॉक्टर का example यह लिखा हुगा basic purpose of the management to help organization achieve the stated goal में एक ही उसूर और एक ही अधर्ष है management का एक ही उसूर भाइया बाप बड़ा ना भाइया सबसे बड़ा रुपईया only thing is profit maximization for the business enterprise ठीक है तो उनके लिए कोई ethics नहीं होते हैं by hook और business को आगे ले जाना और आगे कैसे ले जाएंगे profit से ही ले जा सकते हैं तो भी profit कमाना है कैसे भी करो कुछ भी करो profit कमाओ कि तुछ मेरेने बात राइट और आखरी में आता है अच्छा तो क्या लिखेंगे इस feature present or not this feature is also not present in management और आखर में service mode अब दिखो यह बात तो बहुत बिल्कुल सही है और मैं भी मानता हूं हर profession को यह सिखाया जाता है कि यह सेवा सेवा करनी चाहिए हिंदी में गर बोलू तो बहुए एक बात ध्यानक में जिवन में सेवा पर्मो धर्मा सेवा ही आपका पर्म धर्म है दूसरों की सहायता करना दूसरों की सेवा करना ही पर्म धर्म है इसलिए कुछ लोग कहते हैं वह यह सेवा पर्मो धर्मा कि दूसरों की सहायता करना ही सर्विस करना ही पर्म धर्म है राइट आप भी मानेगे नहीं मानेगे ठीक है माने आना मानो मनना पड़ेगा अब बात आती है प्रोफेश्चन्स को यह सिखा जाता है जैसे फॉर एक बच्छा मेरे पास आया उसके पापा भी आए अब उसके पापा बिल्कुल गरीब है रिक्षा चलाते हैं तो कल लगा स प्रोफेश्चन्स को हमेशे सिखा जाता है कि कोई भी आपके पास आये तो सेवा पहले है पैसा बाद में यह नहीं कि महम नहीं नहीं बता मुझे तो फीच चाही है मैं फीच लूँगा तब पढ़ाँगा बन्मन यह पढ़ाँगा इसी के उफ तरक पिच्चर भी है ठीक है देखी भी होगी आपने शूपर थर्टे रिसी रशन वाली उसी के पर तो बेज़त है कि प्रोफेश्चन टीचर्स को भी बताया जाता है कि भाई पढ़ाओ फिरी में बढ़ाओ बच्चों को लेकिन जरुतमन बच्चों को पढ़ाओ थाकि वह आपको जीवन पर याद रखें डॉक्तर्स को भी आज तो गरीव आया ठीक है कि भाई पैसे न दे सकता तो यार ऐसे मत करो कि पैसे के चक्र में उसको इलाज नहीं करोगी हाला कि बड़ी खतरना कि स्थिती आज के पिच्चर आई थी गबर उसमें तो बिचारे को मरेवी के परी बिल बना देते है तो देखिया ना तेहार लगन फिर भी कुछ अच्छे बहुत सारे अच्छे डॉक्टर्स भी है ठीक है जो इस फिल्म की तरह नहीं है वह हमेशा यह कहता है कि हावई हम इलाज करेंगे ऐसी एक बैने सौना है गुजरात में एक डॉक्तर है वो सिफ पांच रुपाई लेत बिकाओ सर्वेस फॉर्स एफिडेबी बन वाना हो हजार रुपे फेक विट्नेस पंदरा सो रुपे विट्मेस ही लियांगे बहुत बढ़िया फ्रॉट प्रेटिशन फाइल करनी हो केस मतलब आट सो रुपे फेक यह ना वारंट बन वाना हो पांसो इस तरह काम करवाने ह कड़ती है एक मैनेजमेंट को भहिया अगर मैनेजमेट में सेवा करूगे तो मीधा कहां से मिलेगी यानिकी सेवा करने काम लोगों को free में देता न कुछ उनका बिना पैसा ही काम करना तो अगर मैं business कर रहा हूं और मैं समान बेच रहा हूं तो भी या वो का बतना गोड़ा अगर घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या समझ गए तो गोड़ा घास से दोस्ती नहीं कर सकता यानि कि एक बिजनिसमेन अपने goods को free में नहीं दे सकता अगर वो फ्री में बाटन लएगा भेंडारा करने लगेगा तो फिर वो खुद अपनी costing कैसे निकालेगा खुद क्या खाया खुद सर्वाइब कैसे करेगा इसलिए एक ही objective होता है कोई सिर्फ प्रॉफिट कमाना तो मैंने बाद मैंनेजमेंट का objective है सिर्फ मैंनेजमेंट के objective प्रॉफिट कमाना तो मैंनेजमेंट वालों को सर्विस मोटिव नहीं सिखा जाता है आजकल कुछ बिजनिस में CSR करने लगें कौफिट सोशल रिस्पॉंसिलिटी निभाने लगें सिवा करने लगें सिवा करने लगें सोसाइटी की development और सोसाइटी लेगिन वो भी अपने प्रॉफिट का दो परसेंट ही करते हैं सारा प्रॉफिट तो सिवा में दे सकते ना ठीक है आजकल ऐसा होने डागा अब लिख सकते एक्जाम में ठीक है नाओड़ेज फ्यू ऐसे लिखें नाओड़ेज फ्यू कंपनी या मुस्ट अदा कंपनीज डूइंग CSR एक्टिविटी यानि सोसाइटी के डिवलप्मेंट प्रॉमिट्स बिजनिस ठीक है लेकिन तो तीन चार पांच इसमें से मात्र सिर्फ और सिर्फ एक ही ऐसा फीचर है जो लगता है बादी ऑफ नौनिस बाकितों लगता है इसका मतलब मैनेजमेंट के प्रॉफेशन हो सकता है नहीं होता है अब बात करता है याद कैसे करेंगे अब बता हम मैंने प्रफेशन कोन होते हैं प्रफेशनल्स होते हैं भालू सर क्या बोलगे यह हाँ भी हाँ प्रफेशनल्स होते हैं भालू ठीक है तो भालू को एंग्लिश में क्या बोलते हैं B.S. समझ गए हैं जल्दी से नोट कर लें B. से Body of Knowledge E. से Ethical Code अंतरात्मग्यवाज उसूल आदर्श A. से Association Bar Council ठीक है जल्दी वाला R. से Restricted Entry आपका एक्जाम देना पड़ेगा CA Foundation ठीक है CLAT S. सर्विस मोटिव सेवा करना यह सारे Characteristics हैं इसमें से नीचे के चार Not Present यह वाला Present ठीक है यह बासन में आई होगी तो बहुत बहुत हैं आते हैं अब यह अंतिंग पड़ात रहा है यह कुछ आपको पांच कोस्टन्स में दे रहा हूँ इसको नोट करना है और इन सवलों का जवाब देना है ठीक है ना कभी जोग इन तरात्मा में अभी तब अच्छन सावा जाते हैं ठीक है यह देखो यह कॉस्टन्स है मैनेजमेंट इग्जेक साइंस का जाओ देंगे अनिटिफा दू नेचर अफ मैनेजमेंट वेन इट इस सेट तो बी सिस्टमेटिक बॉडड़ी अफ नॉलजज विट विच एक्स्पें जेनर रूल्स यह क्या है बहुत साइंस एग्जिस्ट टूगेटर इन मैनेजमेंट यह बहुत इंपॉड़न है कि देंसे सोच समझते जाओ लिए इसका और यह भी बहुत मैज़दार कोश्चन है गुलगुल है उनका बिजनिस चलता है उनका बेटा यूए जाना चाहता है वो कह रहा है बेटा यूएस मज़्या बेजनिस जोइन करने क्यों कैसे लगा रहा मेरे बेकार में तो क्या उन्हें अपने बेटे को यूएस भीज़ना ची एंब्या करने के लिए की स्टेडी आपकी ये वाली बुक है अपनी बुक की 100 आट और फंडेट वाली बुक की कोश्चन नमबर टू हमबख है 25-29 आपको करना है चलिए इन में से कोश्चन में दिखा दूँको राइट और एक ये वाला मैनेजमेंट इस रिकारेट एस परफेक्ट साइन्स लाइ की से की से करना है अपकी बुक की ये वाला मैना है अपकी ये वाला मैनेजमें इस रिक ये दो और बुक की आप चलिए गाल सुनी लिया आपने बढ़िया लगा यह ना लगता है नोट भी कर लिया अब आपने कुछ रहागे और तो पॉस करके नोट कर लेंगे अब कॉर्षन टू होनवक है कोशन टूंटिफ़ टूंटिफ़ से इक्डिक्टर है तो यह चलते हैं बहुत दूर यहां खटे नहीं है मैनेजमेंट एप्रोफेशन कॉर्षे का मिया का मिया है और यह यह जोन देगा फ्रीश्य कोई नाम मिलेगा क्वें वी तरह नहीं है नत्तव देखनी नांसर देखनी लगना पहली अच्छाएड देखने लगना पहली याइट आंसर दो लेकर लुग चीक है अब बताओ यह screenshot ले ले जिन बच्चों के पास book है वो करी लेंगे जिनके पास book नहीं पहुची है अभी तक स्क्रीन शॉट यह ले और ध्यान से question को पढ़के जवाब देंगे इमांदार इसे करना देखो विमानी नी करना किया ना कशा में तुम्हें मावानी की विमानी नी करना पहले question को लिखे ध्यान से पढ़े फिर इस पर जवाब दे ठीक है एक्स्प्रेंग दरीजन because of this dharm consider management as a discipline यह थोड़ा सा second chapter से लेट करता है चीग है ना दूसरा critically examine the reason why management is not considered to be full-fledged profession क्यों management को full-fledged profession नहीं माना जाता इस की study को ज्यान में रखके जोड़ देना है चीग है सुनागे बात है है और है हो आपको अगया होगा आज मी चीग है ना फिर से मिले में अगरी क्लास में सीखते रहे है आगे भड़ते रहे है और सो में से सो लाने के लिएटों को जिंदा रखिए ताकि मैं भी खुछी से कह सकूं आपे मेरे इन तो मिलते हैं अगली लेक्चर में आपके प्रोडूशर और डारेक्टर अफिस देन को अगरवाद अगली लेक्चर में आपसे फिर भी लेंगे राइट, सी यू, टैंटनान कर दो